हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल politicalscience की क्लासेस में। मेरा नाम है sonam chauhan और आज के हमारे सेशन का टॉपिक है ombudsman system of control on public administration, यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पर जो ombudsman जो सिस्टम है वो कैसे कंट्रोल करता है। यानी कि ombudsman को हिंदी में हम lokpal के नाम से जानते हैं। तो lokpal India में जो भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, जो भी हमारा लोक प्रशासन है बेसिकली, जिसमें छोटे बड़े हर टाइप के जो अधिकारी आते हैं उन पर उनके सिस्टम को वो कैसे कंट्रोल करता है, क्योंकि बेसिकली इसका जो वर्क होता है ये होता है corruption को कंट्रोल करना। हर तरीके से जो अधिकारी अपने पावर का मिसयूज़ करते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करता है, इस तरह के केस को वो हैंडल करता है। या कोई भी ऐसा मतलब, अ, सिटीजन से रिलेटेड या कोई भी ऐसा आम आदमी अगर इनको मतलब शिकायत दर्ज कराता है तो वो उस शिकायत के आधार पर जाँच पड़ताल करते हैं। तो इस तरह के ये काम करते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे ombudsman क्या है, किस तरीके से काम करता है और India में इसकी क्या मतलब इंपॉर्टेंस है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आज होने वाली है। ये, ये नहीं जानना है आपको कि ये आपके, अ, सिलेबस से रिलेटेड है या आपके टॉपिक से रिलेटेड है या आपके, अ, जो भी आप एजुकेशन ले रहे हो उससे रिलेटेड है। ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है, तो ये हर एक स्टूडेंट के लिए उतनी ही ज़रूरी है जितनी politicalscience के लिए ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें यहाँ पे बात करनी होती है कि what is ombudsman, कि ombudsman क्या है। देखिए, ombudsman अर्थात lokpal, हिंदी में इसको lokpal बोलते हैं, वैसे english में जो भी प्रोनाउंसिएशन है एक स्वीडिश लैंग्वेज से रिलेटेड है, जो 1809 में स्वीडन में इसका जो स्टार्टिंग थी वो की गई थी। यह एक स्वीडिश भाषा का शब्द है और जिसका स-, अ, जो भी शाब्दिक अर्थ होता है, जो भी एक्चुअल में जो, अ, मीनिंग्स निकलता है, वो ऐसे अधिकारी या ऐसे लोक सेवक से है जो विधायिका द्वारा नियुक्त किया जाता है तथा यहाँ प्रशासनिक और न्यायिक कार्यवाही के विरुद्ध की जाने वाली शिकायतों की देखरेख या जांच पड़ताल करता है। यह पद सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त होता है और पूरी तरह संविधान और कानून के प्रति ये समर्पित होता है। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर किसी भी मिनिस्टर की, किसी भी अधिकारी की इस पर सोर्स नहीं चलती है कि कोई भी केसेस होता है या फिर कोई भी corruption से रिलेटेड कोई भी ऐसा केस होता है तो बहुत सारी, अ, केसेस में हम लोग देखते हैं कि क्या होता है, वहाँ पे मिनिस्टर या कोई भी बड़ा अधिकारी या कोई भी पार्टी का मिनिस्टर वहाँ पे क्या करता है, कोई भी पार्टी का मेंबर्स हो, अ, तो वो क्या करता है, उस केस को दबा देता है या पैसे वैसे दे करके उस केस को रफा दफा करा देता है। लेकिन यहाँ पर जो ombudsman जो काम करता है ये इन सबसे बिल्कुल ओपन है, इन सबसे बिल्कुल फ्रीडम है, ये किसी भी सोर्स के आधार पर काम नहीं करता है। तो अगर किसी के, अ, किसी भी अधिकारी या किसी भी डिपार्टमेंट के खिलाफ कोई भी शिकायत वहाँ पे दर्ज होती है तो ये प्रॉपर रूप से बड़े ही क्लैरिफाई तरीके से वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करता है और अगर एक्यूरेट और अगर एक्चुअल में वहाँ पर, अ, जो भी केसेस है, जो भी वहाँ पे कंप्लेन है वो बिल्कुल सही होती है तो वो उनको दंड देने की भी वहाँ पे पोजीशंस रखता है। तो इस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसकी रह जाती है।
तो ये जो आ, काम करता है ये जितनी भी शिकायतें होती हैं चाहे वो जनता द्वारा दी गई हो या फिर कोई पर्टिकुलर पर्सन द्वारा वहाँ पे भेजी गई हो, तो सबकी यहाँ पे बड़ी अच्छी तरीके से जांच पड़ताल करता है। अब सबसे नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्क ऑफ ombudsman कि जो ombudsman है उसके क्या काम होते हैं। देखिए, यह प्रशासनिक अधिकारी के विरुद्ध जितने भी प्रशासन से रिलेटेड अधिकारी आपके आईएएस हो गए, आईपीएस, पीसीएस, छोटे बड़े हर टाइप के जो भी जितने भी आपके आसपास जो अधिकारी होते हैं फील्ड वर्क में, तो इनके विरुद्ध ऐसे मामलों की जांच करता है, ऐसे मामलों की इन्वेस्टिगेशंस करता है जो कुशासन यानी कि जो कुशासन का मतलब होता है जो बैड गवर्नेंस के लिए एग्जाम्पल सेट करते हैं। प्रशासनिक सत्ता का दुरुपयोग, भ्रष्ट आचरण, पक्षपात, भाई भतीजावाद या अन्य ऐसे ही जो भ्रष्ट आचरण होते हैं उनके संबंध में नागरिकों द्वारा जो भी शिकायतें की जाती हैं उनकी शिकायतों की जांच करता है। यानी कि जहाँ पे misuse governance, misuse of administration power, corrupt conduct, favouritism, nepotism, हर तरीके का जो भी केस वहाँ पे आता है जो स्पेशली अधिकारी से रिलेटेड होता है, वो जो भी वहाँ पे कंप्लेन होती है उसको इन्वेस्टिगेट करता है और सही तरीके से बहुत ही क्लैरिफाइड डिसीजन वहाँ पे लेता है। तो ये इसका वर्क होता है। और India जैसे, वैसे तो हर कंट्री में इसकी एक अपनी इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन India जैसे कंट्री में ombudsman की क्या इंपॉर्टेंस है ये आप लोग समझ समझ रहे होंगे। क्योंकि India में क्या होता है, India में भ्रष्टाचार के इतने मामले हैं कि हम अगर मतलब बैठने, हम अगर रिसर्च करने बैठ जाए तो आ, मतलब पूरा एक रिसर्च की कॉपी तैयार हो सकती है यहाँ पे। आप जहाँ जाओगे हर छोटे से छोटे डिपार्टमेंट से लेकर बड़े से बड़े डिपार्टमेंट तक आपको भ्रष्ट जो अधिकारी हैं वो आपको मिल जाएंगे। और हम ये नहीं कह रहे हैं कि भाई भ्रष्ट अधिकारी आपको हर जगह मिलेंगे, उन भ्रष्ट अधिकारियों के बीच में कुछ ईमानदार ऑफिसर्स भी होते हैं जो जिनकी वजह से जो सिस्टम है थोड़ा सा बैलेंस लेकर के चलता है। अदरवाइज अगर हंड्रेड परसेंट यहाँ पे करप्ट हो गए तो मतलब जो सिस्टम है India का वो तो पूरी तरीके से ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ टेन परसेंट ऐसे, मतलब सौ में से नाइन्टी परसेंट आप भ्रष्ट समझ सकते हो, जो टेन परसेंट है जिसके आधार पर देश चलता है, जो ईमानदार होते हैं, जो अपनी ड्यूटी को फोकस करते हुए अपनी ड्यूटी के प्रति जो मतलब उनका डेडिकेशन है उसके आधार पर वो काम करते हैं। तो यहाँ पे हमने बात की ombudsman के वर्क की, जो वहाँ पे वो काम करता है। तो प्रॉपर रूप से जो भी मिसयूज गवर्नेंस होती है, जो करप्ट करप्टेड जो बिहेवियर होता है, करप्शन करप्टेड जो ऑफिसर्स होते हैं या नेपोटिज्म होता है, कहीं पर भी इस तरह का जो भी केसेस होता है इनकी इन्वेस्टिगेट करता है। और ये कोई ऐसे नहीं कि कोई भी आ, मतलब तो इसमें जो भी कंप्लेन की जाती है वो किसी भी व्यक्ति के द्वारा वहाँ पे कंप्लेन वो की जा सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ombudsman in India, यानी कि भारत में ombudsman की क्या सिचुएशन है। देखिए, भारत में lokpal संस्था की स्थापना की जो अवधारणा है, जो उसका बेस है, जो उसकी नींव है, वो सबसे पहले उन्नीस सौ छप्पन में प्रमुख विधिवेत्ता, विधिवेत्ता का मतलब होता है जिन्होंने जिनको कानूनों का ज्ञान होता है, एवं संसद सदस्य डॉक्टर लक्ष्मीमल सिंघवी ने इसको स्टार्ट किया था, प्रस्तुत प्रेजेंट किया था। और बाद में से उन्नीस सौ छियासठ में प्रशासनिक सुधार आयोग ने अपनी सिफारिशों में पद की स्थापना पर जोर दिया।
जिसके फलस्वरूप यानी कि रिजल्ट ये निकला कि पहली बार इसकी स्थापना से संबंधित एक विधेयक श्री इंदिरा गांधी के जो प्रधानमंत्री काल में 1970 में यानी कि 1970 में लोकसभा भंग हो जाने के कारण इस पर कोई सकारात्मक पहल नहीं हो सकी और विधेयक ये समाप्त हो गया। यानी कि जब हम बात करते हैं ombudsman की प्रेजेंटेशंस की या उसको स्टेब्लिश करने की, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स स्टार्टिंग में यहाँ पे देखने को मिलती हैं। इतनी सारी प्रॉब्लम्स है, कभी ये प्रेजेंट होने में दिक्कत होती है इसमें, कभी-कभी ऐसे मतलब ऐसी सिचुएशंस आई कि यहाँ पे प्रॉपर रूप से जो गवर्नमेंट है जो उसको मतलब इस्टेब्लिश करने का जिसके पास पावर्स होती है वो भंग हो गई। आ, मतलब इस तरह की एक्टिविटी यहाँ पे देखने को मिलती है। उन्नीस सौ इकहत्तर में भी फिर से इसको लोकसभा में प्रस्तुत किया गया, यानी कि फिर से सरकार बनी, फिर से इसको प्रेजेंट किया गया, लेकिन बहुत कारणों की वजह से फिर से रद्द हो गया। देखिए, एक ombudsman का जो पोस्ट होती है बेसिकली यहाँ पे अगर सिस्टम जो है वो सही तरीके से काम कर रहा है तो वो कभी नहीं चाहेगा कि मतलब ombudsman वहाँ पे पॉइंट ना हो, वहाँ पे उसको स्टेब्लिश ना किया जाए। लेकिन अगर सिस्टम मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट काम करता है या फिर कुछ ऐसा जो गवर्नर जो गवर्नमेंट जो सिस्टम होता है उसका मिसयूज़ करता है, अपनी पावर का मिसयूज़ करता है, corruption ज़्यादा है, हर चीज़ में करप्ट है इंसान, वहाँ पे अधिकारी, मिनिस्टर्स, हर तरीके का छोटा बड़ा अधिकारी अपना वहाँ पे, नहीं सिस्टम पूरा का पूरा करप्ट है, तो वो सिस्टम कभी नहीं चाहेगा एक ombudsman की वहाँ पे पोस्ट को अपॉइंट किया जाए। तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं कि वहाँ पे ombudsman अपॉइंट होते होते रह गया, या तो वो गवर्नमेंट मतलब भंग हो गई, फिर कोई ना बहुत सारे ऐसे रीजंस हो गए जिनकी वजह से वहाँ पे ombudsman को इस्टेब्लिश कर किया नहीं गया। लेकिन फिर भी लगातार इसमें जो मतलब जो ईमानदार ऑफिसर्स थे या ईमानदार जो मंत्री थे, जो लीडर थे, वो लगातार चाहते थे कि ombudsman को यहाँ पे India में इस्टेब्लिश किया जाए। इसके बाद 1977 में फिर से एक गैर कांग्रेसी सरकार, जो जनता सरकार है, वो बनी। तो उसमें श्री जयप्रकाश नारायण की प्रेरणा से इंस्पायर होकर फिर से एक बार इस विधेयक को 3 जुलाई को तीसरी बार रखा गया। बट इसकी मंजूरी होने से पहले ही 1979 में सरकार के गिर जाने के कारण यह प्रस्ताव फिर से दबकर वहीं का वहीं रह गया। तो ये एक सिचुएशंस मैंने थोड़ा सा यहाँ पे आपको डिस्कस करके बताया है, एक्सप्लेन करके बताया है कि यहाँ पे मतलब कितनी बार ombudsman को इस्टेब्लिश होने के लिए कितने सारे मतलब जो स्टेप हैं, कितने सारे स्टेप से उसको गुजरना पड़ा। फाइनली आज इस पोस्ट को अपॉइंट हो, मतलब फाइनली आज ये पोस्ट इस्टेब्लिश है, यहाँ पे मतलब अधिकारी काम करते हैं, लेकिन उस लेवल पर काम यहाँ बहुत कम देखने को मिलता है क्योंकि करप्ट जो अधिकारी है आपको वो आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाते हैं। और ये जो corruption है ये अधिकारी नहीं बल्कि हर डिपार्टमेंट में आप लोगों को ये मिल जाते हैं। corruption की बात करें तो आ, किसी पर्टिकुलर हम ऑफिसर्स को नहीं बोलेंगे, हर डिपार्टमेंट में आपको corruption मिलेगा, हर डिपार्टमेंट में आपको नेपोटिज्म मिलेगा। तो इसको कोई पर्टिकुलर पोस्ट ख़त्म नहीं करेगी कि ombudsman का ये वर्क है, वो तो एक पोस्ट के हिसाब से उसको वर्क वहाँ पे दे दिया है कि इसका वर्क ये है, ये ध्यान रखेगा। इसमें बहुत छोटे-छोटे जो मेंबर्स हैं उनकी वहाँ पे नियुक्ति होगी, एक समूह एक यूनिट की तरह वो लोग काम करेंगे। लेकिन इन सबको ख़त्म करने में हमारे खुद की भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जहाँ पर नेपोटिज्म है उसके अगेंस्ट आप वहाँ पे कोई ऐसी एक्टिविटी करें, लोगों को अवेयर करें, खुद अवेयर रहें, जहाँ भी corruptions हैं वहाँ उसके corruptions के ख़िलाफ़ खड़े रहें। corruptions को मतलब उस चीज़ को आप उसमें इन्वॉल्व नहीं होना है। लोग क्या करते हैं, corruptions हो रहा है, एक्टिविटी हो रही है, देख रहे हैं गलत हो रहा है, लेकिन उसमें इन्वॉल्व हैं, या तो कुछ बोलते नहीं और या फिर उसको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे देखते रहते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट कोई भी एक्शन नहीं लेते हैं। पता है एक्शंस लेने के बाद बहुत सारे एलिगेशंस लग जाते हैं, यानी कि आप किसी बड़ी कंपनी या किसी भी बड़े डिपार्टमेंट के ख़िलाफ़ कहीं पर भी कोई भी इस तरह का चार्जेस लगाते हो तो वो डिपार्टमेंट और वो जो भी कंपनीज़ हैं उनके पास इतनी पावर्स होती है कि वो आपको दबा देते हैं। इस डर की वजह से कोई एक्शंस लेना वहाँ पे पसंद नहीं करता है। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जब जनता आपके साथ होती है, आपको सपोर्ट करती है सही काम के लिए। तो यहाँ पर आज हमने डिस्कस किया प्रॉपर रूप से ombudsman के बारे में कि ombudsman जो सिस्टम होता है वो कैसे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए कैसे वो अपना जो सिस्टम है उसको यूज़ करता है। तो मेक श्योर आज का जो वीडियो सेशन है आपको काफ़ी हद तक इंफॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये सेशन आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पेज पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इन दोनों का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप इसको चेकआउट करके वहाँ पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके कोई भी आपकी प्रॉब्लम है, स्टडी से रिलेटेड कोई भी आपका कन्फ्यूजन्स है, कोई टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके वहाँ पे आप मतलब पूछ सकते हैं। एंड मुझे सपोर्ट करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।